नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों को एनसीईआरटी बुक क्लास इलेवेंथ राजनीति विज्ञान चैप्टर दो, भारतीय संविधान में अधिकार पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। मुख्य बिंदु उन्नीस सौ अट्ठाईस में ही मोतीलाल नेहरू की समिति ने अधिकारों के एक घोषणा पत्र की मांग उठाई थी। वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में संविधान का बयालीसवां संशोधन किया गया। वर्ष 2000 में सरकार ने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन किया। 1978 में जनता पार्टी की सरकार ने चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से निकाल दिया और संविधान के अनुच्छेद 300 क के अंतर्गत उसे एक सामान्य कानूनी अधिकार बना दिया। दक्षिण अफ्रीका का संविधान दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में लागू हुआ। इसे तब बनाया गया, तब बनाया और लागू किया गया जब रंग भेद वाली सरकार के हटने के बाद दक्षिणी अफ्रीका गृह युद्ध के खतरे से जूझ रहा था। अनुच्छेद सोलह चौदह इस अनुच्छेद की कोई बात राज्य को पिछड़े हुए नागरिकों के किसी वर्ग के पक्ष में जिनका प्रतिनिधित्व राज्य की राय में राज्य के अधीन सेवाओं में पर्याप्त नहीं है, नियुक्तियां या पदों के आरक्षण का प्रावधान करने से नहीं रोकी रोकेगी। अनुच्छेद 21 जीवन और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। किसी व्यक्ति को उसके प्राण या दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। स्वतंत्रता के सबसे महत्वपूर्ण अधिकारों में जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार है। किसी भी नागरिक को कानून द्वारा निर्धारित प्रक्रिया का पालन किए बिना उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता। प्रत्यक्ष रूप से निवास निवारक नारज नारंजबंदी सरकार के हाथ में असामाजिक तत्वों और राष्ट्रीय विद्रोही तत्वों से निपटने का एक हथियार है। हमारा संशोधन इसका भी प्रावधान करता है कि जिन लोगों पर विभिन्न अपराधों के आरोप हैं उन्हें भी पर्याप्त सुरक्षा मिले। संविधान के अनुसार चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को किसी कारखाने, खदान या अन्य किसी खतरनाक काम में नौकरी नहीं दी जा सकती। अभ्यास प्रश्न उत्तर अभ्यास प्रश्न उत्तर प्रश्न नंबर एक, निम्नलिखित निम्नलिखित प्रत्येक कथन के बारे में बताएं कि वह सही है या गलत। क अधिकार पत्र में किसी देश की जनता को हासिल अधिकारों का वर्णन रहता है।
उत्तर सही। ख, अधिकार पत्र व्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा करता है। उत्तर सही। ग, विश्व के हर देश में अधिकार पत्र होता है। उत्तर गलत। प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित में कौन मौलिक अधिकारों सबसे सटीक वर्णन है? क, किसी व्यक्ति को प्राप्त समस्त अधिकार। ख, कानून द्वारा नागरिक को प्रदत्त समस्त अधिकार। ग, संविधान द्वारा प्रदत्त और सुरक्षित समस्त अधिकार। घ, संविधान द्वारा प्रदत्त वे अधिकार जिन पर कभी प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता। उत्तर ग, संविधान द्वारा प्रदत्त और सुरक्षित समस्त अधिकार। प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित स्थितियों को पढ़ें, प्रत्येक स्थिति के बारे में बताएँ कि किस मौलिक अधिकार का उपयोग या उल्लंघन हो रहा है और कैसे। क, राष्ट्रीय एयरलाइन के चालक परिचालक दल के ऐसे पुरुषों की जिनका वजन ज़्यादा है, नौकरी में तरक्की दी गई, लेकिन उनकी ऐसी महिला सहकर्मी को दंडित किया गया जिनका वजह वजन बढ़ गया था। उत्तर, इसमें महिलाओं के समानता के अधिकार का उल्लंघन है कि प्रत्येक व्यक्ति को नौकरी में तरक्की दी गई, जबकि समान स्तर की महिलाओं को दंडित किया गया। ख, एक निर्देश एक डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म बनाता है जिसमें सरकारी नीतियों की आलोचना है। उत्तर, इस घटना में मौलिक अधिकार का उपयोग हो रहा है। इसमें निर्देशक के अपने को व्यक्त करने के अधिकार का उपयोग हो रहा है, जो संविधान के उन्नीसवें अनुच्छेद में दिया गया है। ग, एक बड़े वाद्य के कारण विस्थापित हुए लोग अपने पुनर्वास की मांग करते हुए रैली निकालते हैं। उत्तर, इस घटना में मौलिक अधिकार का उपयोग हो रहा है। अनुच्छेद उन्नीसवें में दिए गए अधिकार किसी उद्देश्य के लिए संगठित होने का उपयोग करके विस्थापित लोग संगठित होकर रैली निकाल रहे हैं। घ, आंध्र सोया सोसाइटी आंध्र प्रदेश के बाहर तेलुगु माध्यम के विद्यालय चलाती है। उत्तर, इसमें भी शिक्षा संस्कृति के अधिकार का उपयोग है। अनुच्छेद उनतीस व तीस। प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित में कौन सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकारों की सही व्याख्या है? क, शैक्षिक संस्था खोलने वाले अल्पसंख्यक वर्ग के ही बच्चे उस संस्था में पढ़ाई कर सकते हैं। ख, सरकारी विद्यालयों को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि अल्पसंख्यक वर्ग के बच्चों को उनकी संस्कृति और धर्म विश्वासों से परिचित कराया जाए। ग, भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यक अपने बच्चों के लिए विद्यालय खोल सकते हैं और उनके लिए इन विद्यालयों को आरक्षित कर सकते हैं। घ, भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यक यह मांग कर सकते हैं कि उनके बच्चे उनके द्वारा संचालित शैक्षणिक संस्थाओं के अतिरिक्त किसी अन्य संस्थान में नहीं पढ़ेंगे। उत्तर। घ, भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यक अपने बच्चों के लिए विद्यालय खोल सकते हैं और उनके लिए इन विद्यालयों को आरक्षित कर सकते हैं। प्रश्न नंबर पाँच, इनमें कौन मौलिक अधिकारों का उल्लंघन है और क्यों? क, न्यूनतम देय मजदूरी नहीं देता। ख, किसी पुस्तक पर प्रतिबंध प्रतिबंध लगाना। ग, नौ बजे रात वेफ बाद लाउड स्पीकर बजाने पर रोक लगाना। घ, भाषण तैयार करना। उत्तर ख, किसी पुस्तक पर प्रतिबंध प्रतिबंध लगाना। किसी पुस्तक पर प्रतिबंध लगाना मौलिक अधिकार का उल्लंघन है, क्योंकि इसमें अनुच्छेद उन्नीस का उल्लंघन है। प्रश्न नंबर छः, गरीबों के बीच काम कर रहे एक कार्यकर्ता का कहना है कि गरीबों को मौलिक अधिकारों की जरूरत नहीं है, उनके लिए जरूर जरूरी यह है कि नीति निर्देशक सिद्धांतों और कानूनी तौर पर बाध्यकारी बना दिया जाए। क्या आप इससे सहमत हैं? आप अपने उत्तर का कारण बताएँ। उत्तर, हम इस बात से सहमत नहीं है क्योंकि नागरिकों के लिए मौलिक अधिकार नीति निर्देशक तथ्यों से अधिक जरूरी है। दूसरे नीति निर्देशक तत्वों को बाध्यकारी नहीं बना बनाया जा सकता है क्योंकि हमारे पास सभी को नीति निर्देशक तत्वों में दी गई सुविधाओं को देने के लिए पर्याप्त स्रोत नहीं है। प्रश्न नंबर सात, अनेक रिपोर्टों से पता चलता है कि जो जातियां पहले झाड़ू देने के काम में लगी थी उन्हें अब भी मजदूरन मजबूरन यही काम करना पड़ रहा है। जो लोग अधिकार पदों पर बैठे हुए इन्हें कोई और काम नहीं देते। इनके बच्चों को पढ़ाई लिखाई करने पर हतोत्साहित किया जाता है। इस उदाहरण में किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन हो रहा है? उत्तर, इस रिपोर्ट में अनुच्छेद 16 में दिए गए काम के क्षेत्र में समानता के अधिकार का उल्लंघन हो रहा है। प्रश्न नंबर आठ, एक मानवीय मानवाधिकार समूह ने अपनी याचिका में अदालत का ध्यान देश में मौजूद भूखमरी की स्थिति की तरफ़ खींचा। भारतीय खाद्य निगम के गोदामों में पाँच करोड़ टन से ज़्यादा अनाज भरा हुआ था। शोध से पता चला कि अधिकांश राशन कार्डधारी यह नहीं जानते कि उचित मूल्य की दुकानों से कितनी मात्रा में वे अनाज खरीद सकते हैं। मानवाधिकार समूह ने अपनी याचिका में अदालत से निवेदन किया कि वह सरकार को सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार करने का आदेश दे। क, इस मामले में कौन कौन से अधिकार शामिल हैं? यह अधिकार आपस में किस तरह जुड़े हैं? उत्तर, इस मामले में निम्न मौलिक अधिकार शामिल है। नंबर एक, कानून के सामने समानता का अधिकार अनुच्छेद चौरानवे। नंबर दो, भेदभाव की मनाही अनुच्छेद पंद्रह। ख, क्या यह अधिकार जीवन के अधिकार का एक अंग है? उत्तर हाँ हाँ, यह जीवन के अधिकार का एक अंग है। प्रश्न नंबर नौ, नीति निर्देशक तत्वों और मौलिक अधिकारों में संबंध को बताइए। उत्तर, नीति निर्देशक तत्वों और मौलिक अधिकारों में संबंध। मौलिक अधिकारों और नीति निर्देशक तत्वों को एक दूसरे से, एक दूसरे के पूरक के रूप में देखा जा सकता है। जहाँ मौलिक अधिकार सरकार के कुछ कार्यों पर प्रतिबंध लगाते हैं, वही नीति निर्देशक तत्व उसे कुछ कार्यों को करने की प्रेरणा देते हैं। मौलिक अधिकार खास तौर से व्यक्ति के अधिकारों को संचरित, संचित करते हैं, परंतु नीति निर्देशक तत्व पूरे समाज के हित की बात करते हैं। लेकिन कभी-कभी जब सरकार नीति निर्देशक तत्वों को लागू करने का प्रयास करती है तो वह नागरिकों के मौलिक अधिकारों से टकरा सकते हैं। यह समस्या तब पैदा हुई जब सरकार ने जमींदारी उन्मूलन कानून बनाने का फैसला किया। इसका विरोध इस आधार पर किया गया कि उससे संपत्ति का, के मौलिक अधिकार का हनन होता है, लेकिन यह सोचकर कि सामाजिक आवश्यकताएँ व्यक्तिगत हित से ऊपर है, सरकार ने नीति निर्देशक तत्वों को लागू करने के लिए संविधान का संशोधन किया। प्रश्न नंबर दस, आपके अनुसार कौन सा मौलिक अधिकार सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है? इसके प्रावधानों को संक्षेप में लिखें और तर्क देकर बताएँ कि यह क्यों महत्वपूर्ण है। उत्तर, भारतीय संविधान में दिया गया अंतिम अधिकार संवैधानिक उपायों का अधिकार सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह अधिकार है कि अगर संविधान में दिए गए अन्य मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो तो यह अधिकार यह अधिकार नागरिकों को न्यायालय में जाने का अधिकार देता है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने भी इस अधिकार को संविधान का हृदय व आत्मा कहा है।
अतिरिक्त प्रश्न उत्तर, प्रश्न नंबर एक, नीति निर्देशक तत्वों और मौलिक अधिकारों में संबंध को बताइए। उत्तर, नीति निर्देशक तत्वों और मौलिक अधिकारों में संबंध। मौलिक अधिकारों और नीति निर्देशक तत्वों को एक दूसरे से के पूरक के रूप में देखा जा सकता है। जहाँ मौलिक अधिकार सरकार के कुछ कार्यों पर प्रतिबंध प्रतिबंध लगाते हैं, वहीं नीति निर्देशक तत्व उसे कुछ कार्यों को करने की प्रेरणा देते हैं। मौलिक अधिकार खासतौर से व्यक्ति व्यक्ति के अधिकारों को संक्षिप्त करते हैं, परंतु नीति निर्देशक तत्व पूरे समाज के हित की बात करते हैं। लेकिन कभी कभी जब सरकार नीति निर्देशक तत्वों को लागू करने का प्रयास करती है तो वह नागरिकों के मौलिक अधिकारों से टकरा सकते हैं। यह यह समस्या तब पैदा हुई जब सरकार ने जमींदारी उन्मूलन कानून बनाने का फैसला किया। इसका विरोध इस आधार पर किया गया कि उससे संपत्ति के मौलिक अधिकार का हनन होता है, लेकिन यह सोचकर कि सामाजिक आवश्यकताएँ वैयक्तिक हित से ऊपर हैं, सरकार ने नीति निर्देशक तत्वों को लागू करने के लिए संविधान का संशोधन किया। प्रश्न नंबर दो, भारतीय संविधान में निहित ऐसे अधिकार का वर्णन नहीं किया जा सकता है जिनके लिए न्यायालय में दावा नहीं किया जा सकता। उत्तर, भारतीय संविधान में निहित ऐसे अधिकार हैं जिनके लिए न्यायालय में दावा नहीं किया जा सकता, जो निम्न प्रकार से हैं। नंबर एक, पर्याप्त जीवन यापन। नंबर दो, महिलाओं और पुरुषों को समान काम की समान मजदूरी। नंबर तीन, आर्थिक शोषण के विरुद्ध अधिकार। नंबर चार, काम का अधिकार। नंबर पाँच, बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार। प्रश्न नंबर तीन, भारतीय संविधान में लिखित लोगों के उद्देश्य और उनकी नीतियाँ क्या है? उत्तर, भारतीय संविधान में लिखित लोगों के उद्देश्य और उनकी नीतियाँ। उद्देश्य नंबर एक, लोगों का कल्याण, सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय। नंबर दो, जीवन स्तर ऊँचा उठाना, संसाधनों का समान वितरण। नंबर तीन, अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा। नीति नंबर एक, सामान्य समान नागरिक संहिता। नंबर दो, मद्यपान निषेध। नंबर तीन, घरेलू उद्योगों को बढ़ावा। नंबर चार, उपयोगी पशुओं को मारने पर रोक। नंबर पाँच, ग्राम पंचायत को प्रोत्साहन। प्रश्न नंबर सात, भारतीय संविधान में लिखित राज्य के तीन नीति निर्देशक तत्व क्या हैं? तत्व क्या है? उत्तर, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की सूची में तीन प्रमुख बातें हैं। नंबर एक, वह लक्ष्य और उद्देश्य जो एक समाज के रूप में हमें स्वीकार करने चाहिए। नंबर दो, वह आविष्कार जो नागरिकों को मौलिक अधिकारों के अलावा मिलने चाहिए। और नंबर तीन, वह नीतियाँ जिन्हें सरकार को स्वीकार करना चाहिए। प्रश्न नंबर पाँच, भारतीय संविधान में नागरिकों को कौन से अधिकार दिए गए हैं?
उत्तर, भारतीय संविधान में नागरिकों को निम्न अधिकार दिए गए हैं। नंबर एक, समानता का अधिकार। नंबर दो, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। नंबर तीन, शोषण के विरुद्ध अधिकार। नंबर चार, अल्पसंख्यक समूहों के लोगों के सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार। नंबर पाँच, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। प्रश्न नंबर छः, भारतीय संविधान में क्षमता के अधिकार में नागरिकों को कौन से अधिकार दिए गए हैं? उत्तर, भारतीय संविधान में समानता के अधिकार में नागरिकों को निम्न अधिकार दिए गए हैं। नंबर एक, कानून के समक्ष समानता। नंबर दो, कानून के समान संरक्षण। नंबर तीन, धर्म, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध। नंबर चार, रोजगार में अवसर की समानता। नंबर पाँच, पदवियों का अंत। नंबर छः, छुआछूत की समाप्ति। प्रश्न नंबर सात, भारतीय संविधान में धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में नागरिकों को कौन से अधिकार दिए गए हैं? उत्तर, भारतीय संविधान में धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में नागरिकों को निम्न अधिकार दिए गए हैं। नंबर एक, आस्था और प्रार्थना की आज़ादी। नंबर दो, धार्मिक मामलों के प्रबंध और खास तरह की संस्थाओं में धार्मिक निर्देश देने की स्वतंत्रता। प्रश्न नंबर आठ, भारतीय संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार में नागरिकों को कौन से अधिकार दिए गए हैं? उत्तर, भारतीय संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार में नागरिकों को निम्न अधिकार दिए गए हैं। नंबर एक, बंधुआ मजदूरी पर रोक। नंबर दो, जोखिम वाले कामों में बच्चों से मजदूरी कराने पर रोक। प्रश्न नंबर नौ, भारतीय संविधान में अल्पसंख्यक समूहों के लोगों को कौन से अधिकार दिए गए हैं? उत्तर, भारतीय संविधान में अल्पसंख्यक समूहों के लोगों को निम्न अधिकार दिए गए हैं। नंबर एक, अल्पसंख्यकों की भाषा और संस्कृति के संरक्षण का अधिकार। नंबर दो, अल्पसंख्यकों का शैक्षिक संस्थाएँ स्थापित करने का अधिकार। प्रश्न नंबर दस, भारतीय संविधान में कौन से संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिए गए हैं? उत्तर, भारतीय संविधान नागरिकों को मौलिक अधिकारों को लागू करवाने के लिए न्यायालय में जाने का अधिकार दिया गया है। प्रश्न नंबर ग्यारह, स्वतंत्रता के सबसे महत्वपूर्ण अधिकारों में जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार महत्वपूर्ण क्यों है? उत्तर, स्वतंत्रता के सबसे महत्वपूर्ण अधिकारों में जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार है। किसी भी नागरिक को कानून द्वारा निर्धारित प्रक्रिया का पालन किए बिना उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता। इसका अर्थ यह है कि किसी भी व्यक्ति को बिना कारण बताए गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। गिरफ्तार किए जाने पर उस व्यक्ति को अपने पसंदीदा वकील के माध्यम से अपना बचाव करने का अधिकार है। इसके अलावा पुलिस के लिए यह आवश्यक है कि वह अभियुक्त को 24 घंटे के अंदर निकटतम मजिस्ट्रेट के सामने पेश करे। मजिस्ट्रेट ही इस बात का निर्णय करेंगे कि गिरफ्तार उचित है या नहीं। प्रश्न नंबर बारह, निवारक।
नज़रबंदी क्या है? या सामान्यतः किसी व्यक्ति को अपराध करने पर गिरफ़्तार किया जाता है, पर इसके अपवाद भी हैं। समझाइए कैसे? उत्तर, सामान्यतः किसी व्यक्ति को अपराध करने पर गिरफ़्तार किया जाता है, पर उसके अपवाद भी हैं। कभी कभी किसी व्यक्ति को इस आशंका पर भी गिरफ़्तार किया जा सकता है कि वह कोई गैर कानूनी कार्य करने वाला है और फिर उसे वर्णित प्रक्रिया का पालन किए बिना ही कुछ समय के लिए जेल भेजा जा सकता है। इसे ही निवारक नज़रबंदी कहते हैं। इसका अर्थ यह है कि यदि सरकार को लगे कि कोई व्यक्ति देश की कानून व्यवस्था या शांति और सुरक्षा के लिए खतरा बन सकता है तो वह उसे बंदी बना सकती है। लेकिन निवारक नज़रबंदी अधिकतम तीन महीने के लिए ही हो सकती है। तीन महीने के बाद ऐसे मामले समीक्षा के लिए एक सलाहकार बोर्ड के समक्ष लाए जाते हैं। प्रश्न नंबर तेरह, न्यायालय में निष्पक्ष मुकदमे के लिए संविधान किन किन तीन अधिकारों की व्यवस्था करता है? उत्तर, न्यायालय में निष्पक्ष मुकदमे के लिए संविधान निम्न तीन अधिकारों की व्यवस्था करता है। नंबर एक, किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से ज़्यादा सजा नहीं मिलेगी। नंबर दो, कोई भी कानून किसी भी ऐसे कार्य को जो उस कानून को लागू होने से पहले किया गया हो, अपराध घोषित नहीं कर सकता है। नंबर तीन, किसी भी व्यक्ति को स्वयं अपने विरुद्ध साक्ष्य देने के लिए नहीं कहा जा सकेगा। प्रश्न नंबर चौदह, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान का हृदय और आत्मा की संज्ञा क्यों दी? उत्तर, संवैधानिक उपचारों का अधिकार वह साधन है जिसके द्वारा ऐसा किया जा सकता है कि इसके अंतर्गत हर नागरिक को यह अधिकार प्राप्त है कि वह अपने मौलिक अधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में सीधे उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय जा सकता है। सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए सरकार को आदेश और निर्देश दे सकते हैं। इसलिए डॉक्टर अंबेडकर ने इस अधिकार को संविधान का हृदय और आत्मा की संज्ञा दी। प्रश्न नंबर पंद्रह, प्रादेश या रीट किसे कहते हैं या यह कितने प्रकार के होते हैं, उनका वर्णन कीजिए। उत्तर, न्यायालय कई प्रकार के विशेष आदेश जारी करते हैं जिन्हें प्रादेश या रीट कहते हैं। यह निम्न प्रकार के हैं। नंबर एक, बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण के द्वारा न्यायालय किसी गिरफ्तार व्यक्ति को न्यायालय के सामने प्रस्तुत करने का आदेश देता है। यदि गिरफ्तार का तरीका या कारण गैरकानूनी या असंतोषजनक हो तो न्यायालय गिरफ्तार व्यक्ति को छोड़ने का आदेश दे सकता है। नंबर दो, परमादेश, यह आदेश तब जारी किया जाता है जब न्यायालय को लगता है कि कोई सार्वजनिक पदाधिकारी अपने कानूनी कानूनी और संवैधानिक दायित्वों का पालन नहीं कर रहा है और इससे किसी व्यक्ति का मौलिक अधिकार प्रभावित हो रहा है। नंबर तीन, निषेध आदेश, जब कोई निचली अदालत अपने अधिकार क्षेत्र का अतिक्रमण करके किसी मुकदमे की सुनवाई करती है तो ऊपर की अदालतें उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय उसे ऐसा करने से रोकने के लिए निषेध आदेश जारी करती है। नंबर चार, अधिकार परीक्षा। जब न्यायालय को लगता है कि कोई व्यक्ति ऐसे पद पर नियुक्त हो गया है जिस पर उसका कोई कानूनी हक नहीं है, तब न्यायालय अधिकार परीक्षा आदेश के द्वारा उसे उस पद पर कार्य करने से रोक देता है। नंबर पाँच, उत्प्रेषण रीट। जब कोई निचली अदालत या सरकारी अधिकारी बिना अधिकार के कोई कार्य करता है तो न्यायालय उससे उससे, उसके समक्ष विचाराधीन मामलों को उससे लेकर उत्प्रेषण द्वारा उसे ऊपर की अदालत या अधिकारी को हस्तांतरित कर देता है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.